डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें एक पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस दिया हुआ है और हमें इसे सॉल्व करना है और हमें मेथड यूज करना है सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो जो इक्वेशंस हमें दी हुई है ये इसमें देखते हैं हम x का कोफिशिएंट, y का कोफिशिएंट और ये जो कांस्टेंट टर्म, ये सब डेसिमल फॉर्म में है। तो इसे हमें इंटीजर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें इन दोनों इक्वेशंस को 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 10 से मल्टीप्लाई करने का मतलब यह है कि पहली इक्वेशन को भी मैं 10 से मल्टीप्लाई कर दूंगा और दूसरी इक्वेशन को भी मैं 10 से मल्टीप्लाई करूंगा। इसका क्या मतलब है कि पहली इक्वेशन की हर एक टर्म को मैं 10 से मल्टीप्लाई करूंगा, ये दूसरी इक्वेशन की भी हर एक टर्म को मैं 10 से मल्टीप्लाई करूंगा। ऐसा करने से मुझे पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस क्या मिलेगा, पहले ये मिलेगा two x plus three y is equal to thirteen और दूसरी इक्वेशन बन जाएगी four x plus five y is equal to twenty three. अब हमें मैथ यूज़ करना है सब्स्टिट्यूशन मेथड। सब्स्टिट्यूशन मेथड में क्या करते हैं, हम किसी एक इक्वेशन को कंसिडर करते हैं और उसमें से किसी एक वेरिएबल की वैल्यू दूसरे वेरिएबल की टर्म में एक्सप्रेस कर देते हैं, ठीक है, और उसके बाद उसको सेकंड इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। देखिए, जो मैंने कहा होगा आपको हो सकता है समझ में ना आया हो, मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। देखिए, सबसे पहले मैंने कंसिडर कर ली कोई एक इक्वेशन। मैं कंसिडर करता हूँ पहली equation twice of x plus thrice of y is equal to thirteen. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करूंगा कैसे, मैं ट्वाइस ऑफ एक्स को यहीं रखता हूं और thrice of y, three y को मैं राइट हैंड साइड में भेज देता हूं। ये बन जाता है थर्टीन माइनस थ्री वाई, ठीक है। उसके बाद मैं टू एक्स में से जो टू भी उधर ट्रांसफर कर देता हूँ, टू इधर मल्टीप्लिकेशन में उधर जाके डिवीजन में आ जाएगा, तो मुझे मिलेगा x की वैल्यू क्या मिलेगी, मुझे x की वैल्यू मिलेगी thirteen minus three y whole divided by two. तो देखिए, इसे कहते हैं किसी एक वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल के टर्म में एक्सप्रेस करना। तो ये काम हो गया। अब मैं क्या करूंगा, इसको सब्स्टिट्यूट कर दूंगा सेकंड इक्वेशन में। ये कैसे करते हैं, देखिए, इसके लिए मुझे सेकंड इक्वेशन को कंसिडर करना पड़ेगा। मैं कंसिडर करता हूं सेकंड इक्वेशन को। सेकंड इक्वेशन है four x plus five y is equal to twenty three. अब यहाँ पर क्या है ना, मुझे सब्स्टिट्यूट करना है एक्स, एक्स की वैल्यू को, तो इधर एक्स की जगह मैं रख दूंगा thirteen minus three y divided by two. कैसे देखिए, इसको मैं रीराइट करता हूँ, दोबारा लिखता हूँ, ये बन जाएगा four multiplied by x, x की जगह लिखा जाएगा thirteen minus three y whole divided by two और उसके बाद है plus five y is equal to twenty three. ये बात हुई। यहाँ पे देखिए, ये जो टू है और फोर है रिड्यूस हो जाएंगे, आपको सिंप्लीफाई करके मिलेगा twice of thirteen minus three y plus five y is equal to twenty three, ठीक है। इसको हम और सिंप्लीफाई करेंगे आगे, ये बन जाएगा टू मल्टीप्लाइड बाय थर्टीन होता है ट्वेंटी सिक्स, उसके बाद minus six y plus five y is equal to twenty three.
यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स को मैं राइट हैंड साइड में लेके जाता हूँ, इधर माइनस सिक्स वाई और फाइव वाई बन जाएँगे माइनस वाई, और ये ट्वेंटी सिक्स है राइट हैंड साइड में चला गया तो ये बन जाएगा twenty three minus twenty six. ठीक है, आपको मिला minus y is equal to minus three. आप दूसरे शब्दों में बोल सकते हैं कि जो y की वैल्यू है वो है थ्री। तो इस तरह से आपने क्या फाइंड आउट किया अभी तक, y की वैल्यू फाइंड आउट कर ली है। Y की वैल्यू तो फाइंड आउट कर लिया, अब x भी तो चाहिए। X की वैल्यू क्या है आपको पता है कि x क्या है, x है thirteen minus three y divided by two. यहाँ से मैं y की वैल्यू थ्री को उधर सब्सटीट्यूट कर लेता हूँ, तो एक बार और सब्सटीट्यूशन हुआ है, तो यहाँ पे मुझे क्या मिलता है, यहाँ देखिए याद रखिएगा x क्या था thirteen minus three y divided by two. मैं लिखता हूँ x is equal to thirteen minus three y divided by two, ये बन जाता है thirteen minus three multiplied by y, y की वैल्यू है थ्री होल डिवाइडेड बाई टू, ये हो जाता है thirteen minus nine divided by two, इसे कहते हैं फोर बाई टू। इस तरह से फिर x की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू आ गई टू। तो देखिए मेरे पास क्या सॉल्यूशंस आए, x की वैल्यू टू और y की वैल्यू थ्री।